Hello everyone and welcome to my channel friends. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक बहुत ही हेल्दी और कम से कम मेहनत में बनने वाला नाश्ता। आप देख सकते हैं, देखने में ही कितना बढ़िया लग रहा है और शायद ही कोई ऐसा होगा जिसको ये पसंद ना आए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी, जिसके लिए मैंने ले लिया है एक पैन। पैन को मैंने लो फ्लेम पर रख दे रही हूँ और अब मैं इसमें ऐड करूँगी दलिया, broken wheat जो होता है। हमें इसको ड्राई रोस्ट करना है, बिल्कुल बिना ऑयल के हम बनाएंगे आज ये ब्रेकफास्ट। करीब दो से तीन मिनट लगेंगे और देखिए दलिया हमारा जो है हल्का हल्का गोल्डन होने लगा है, बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एकदम गर्म पानी। ये देखिए एक कप पानी मैंने लिया है और एक मिनट तक हम इसे थोड़ा सा चलाएंगे, बहुत ज़्यादा देर नहीं रखेंगे। एक मिनट के बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ करीब तीन कप दूध। जितना पानी हमने लिया है उसका हमें तीन गुना लेना है दूध। अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अब इसमें साथ में ही ऐड करेंगे हम शुगर। मैंने थ्री स्पून शुगर ली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। और लीजिए ये मिक्स हो गया है। चलिए अब इसे कवर करके रख देते हैं और बाकी प्रिपरेशन करते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिए हैं देखिए कुछ नट्स। आप कोई भी अपनी पसंद के नट्स ले सकते हैं। इसको मैं इस तरीके से फाइनली चॉप कर लूँगी। ये देखिए मैंने किशमिश को भी छोटा छोटा चॉप कर लिया है। अब इसे मैं एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। अब मैंने लिया है एक एप्पल, बहुत छोटू सा एप्पल लिया है मैंने, और इसको भी हम आधा यूज़ करेंगे। तो चलिए इसे कट कर लेते हैं। मैं इसे स्किन के साथ कट करूँगी। ये देखिए इस तरीके से छोटा छोटा कट कर लेंगे। और चलिए इसको भी अब हम बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और थोड़े से मैं ले ले रही हूँ कॉर्नफ्लेक्स। तो ये तीनों चीज़ें हमारी तैयार हो गई हैं। करीब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं और देखते हैं दलिया जो है हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। थोड़ा सा इसको चला देते हैं। लो फ्लेम पर हमने इसे छोड़ दिया था। ये देखिए एकदम परफेक्ट जो है टेक्सचर आ चुका है इसका। थोड़ी देर के बाद देखिए हमने एक बाउल ले लिया है, थोड़ा गहरा बाउल लीजिएगा। सबसे पहले मैं इसमें कर रही हूँ एप्पल की लेयरिंग। उसके ऊपर मैंने ऐड किया है गर्मा गर्म दलिया। देख सकते हैं आप अभी भी धुआं निकल रहा है, एकदम गर्म है। और ये देखिए लेयर जो है एकदम सेट कर दी है हमने। उसके ऊपर हम डाल रहे हैं चॉप्ड नट्स।
फिर एक लेयरिंग करेंगे इसके ऊपर हम दलिए की। आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई और फ्रूट भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने एप्पल यूज़ किया है। अब मैं सेंटर में लगा रही हूँ थोड़े से कॉर्नफ्लेक्स। बहुत ही क्रंची टेस्ट आएगा इससे इसका। साइड में हम लगाएँगे थोड़े से हमारे जो चॉप्ड नट्स थे वही। और जो एप्पल हमने कट करके रखा था उसका थोड़ा सा हिस्सा बचा हुआ है, तो चलिए उसको साइड में लगा देते हैं इस तरीके से। देखिए जो रेड वाली स्किन थी वो कितनी अच्छी लग रही है देखने में। आप चाहें तो स्ट्रॉबेरी या मैंगो भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी फ्रूट आपको पसंद हो आप वही यूज़ कर लीजिए या जो घर पर अवेलेबल हो। और लीजिए जो इसकी प्लेटिंग है ऑलमोस्ट डन हो गई है। तो चलिए कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हैं जो हम इसके ऊपर डाल देते हैं। उसमें से एक है हमारा हनी। थोड़ा सा मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ हनी। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया ग्लेज आ रहा है इसके ऊपर। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ बच्चों का फेवरेट चॉकलेट सिरप। बहुत थोड़ा ही डाला है हमने, बहुत ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं। और लीजिए जो हमारा DALIA ParaFIT है एकदम रेडी हो चुका है। बहुत डिलीशियस है, बहुत ही हेल्दी है और बहुत ही कम टाइम में ही बन जाएगा। तो फ्रेंड्स आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे बताइएगा आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। ये देखिए। Thank you so much friends for watching my channel. Bye bye.